नमस्कार। आज इस वीडियो में हम jaishankar प्रसाद की प्रसिद्ध kavita हिमाद्रि तुंग श्रृंग से पढ़ेंगे। इसे kavita न कहकर गीत भी कहा जा सकता है, क्योंकि यह ये जो kavita है ये जयशंकर प्रसाद के प्रसिद्ध नाटक चंद्रगुप्त, जो कि 1931 में प्रकाशित हुआ था, उसमें से ये ली गई है। ये उसमें चंद्रगुप्त नाटक के एक पात्र के माध्यम से गाया हुआ एक गीत है, इसलिए हम इसे गीत भी कह सकते हैं। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम इस kavita का पाठ सुनेंगे, उसके बाद हम इसे समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हम इसके पाठ की ओर, सुनते हैं kavita. हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। अमर्त्य वीर पुत्र हो दृढ़-प्रतिज्ञ सोच लो, प्रशस्त पुण्य पंथ है बढ़े चलो बढ़े चलो। असंख्य कीर्ति रश्मियाँ विकीर्ण दिव्य दाह-सी, सपूत मातृभूमि के रुको न शूर साहसी। अराति सैन्य सिंधु में सुबाड़वाग्नि से जलो, प्रवीर हो जय बनो बढ़े चलो बढ़े चलो। हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। तो चलिए बढ़ते हैं इस kavita को समझने की ओर। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि यह जो kavita या गीत जो है ये चंद्रगुप्त नाटक में से लिया गया है। यह चंद्रगुप्त नाटक के चतुर्थ अंक के छठे दृश्य से इसे लिया गया है। ये जो kavita है ये अपने आप में महत्वपूर्ण kavita है, राष्ट्रीय भावना से परिपूर्ण ये kavita है। इस kavita में इस नाटक की एक पात्र है अलका, जो कि गांधार की राजकुमारी हैं। गांधार की राजकुमारी तक्षशिला के निवासियों को, वहाँ के वीरों को, वीरों का आह्वान कर रही हैं। अलका इस गीत में सिकंदर के विरुद्ध गांधार की जो जनता है, निवासी हैं, उनको सिकंदर के विरुद्ध युद्ध करने के लिए प्रेरित कर रही हैं। इस kavita की शुरुआत की पंक्ति है, हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। इन पंक्तियों में जयशंकर प्रसाद कह रहे हैं कि अपनी विशद विशद समृद्धि से उज्जवल, अपनी ही आभा से, अपने ही प्रकाश से आलोकित भारत माता हिमालय की, हिमाद्रि यानी हिमालय की बर्फीली ऊंची ऊंची चोटियों से, जो कि अपने आप में उन्नत हैं, उन उन्नत चोटियों से अप, अपनी स्वतंत्रता के लिए भारत माता तुम्हारा आह्वान कर रही है, भारत भारतीय निवासियों का आह्वान कर रही है स्वतंत्रता के लिए। तो हमें उनके इस आह्वान की अनदेखी नहीं करनी चाहिए, हमें उन्हें स्वतंत्र करने के लिए प्रयास करने चाहिए। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि कवि ने जिक्र किया है कि प्रबुद्ध शुद्ध भारती, यानी कि जो भारत माता है वो बुद्धिजीवी प्रवृत्ति की हैं, जो इतने इतने खुल इतने ज्ञानवान हैं, जो शुद्ध विचारों वाली हैं, वो भारत माता जो है हमें अपने अपनी स्वतंत्रता के लिए, जो कि अपनी ही आभा से, अपने ही आलोक से, अपनी ही चमक से उज्जवल है, वह स्वयं अपनी स्वतंत्रता के लिए हमारा आह्वान कर रही है, हमें पुकार रही है। तो हमें उनके इस आह्वान को सुनना चाहिए। आगे वहाँ की जनता को और प्रेरित करने के लिए अलका कह रही हैं, अमर्त्य वीर पुत्र हो दृढ़ प्रतिज्ञ सोच लो, प्रशस्त पुण्य पंथ है बढ़े चलो बढ़े चलो। क्या कह रही हैं कि तुम अमर वीर पुत्रों की संतानें हो। हमारा इतिहास इस बात का गवाह है कि हमारे बहुत सारे पूर्वजों ने बहुत सारे आक्रमणकारियों के साथ युद्ध किए हैं, लड़ाई की है और उनमें विजय प्राप्त की है। तो जो एक हताशा, निराशा परतंत्र होकर वहाँ की जनता में छाई हुई है, उसको दूर करने के लिए अतीत का गौरवगान करती हुई अलका कह रही हैं कि तुम उन अमर वीर पुत्रों की संतानें हो जिन्होंने कितनी ही लड़ाइयाँ जीती हैं। इसलिए स्वतंत्रता के इस पथ पर, इस आदर्श पथ पर जो है तुम दृढ़ प्रतिज्ञा कर लो कि तुम इस पथ पर आगे बढ़ते चले चले जाओगे। आगे प्रशस्त पुण्य पंथ है, बढ़े चलो बढ़े चलो। वह यह कह रही है कि स्वतंत्रता का मार्ग उच्च आदर्शों वाला है, कि, कि इस मार्ग पर चलने के लिए स्वयं जो है उच्च आदर्शों वाली भारत माता भी तुम्हें पुकार रही हैं। तो स्वतंत्रता का ये जो पंथ है, ये जो मार्ग है, ये जो रास्ता है, ये अपने आप में बहुत पवित्र है, आदर्श आदर्शों को लिए हुए है। तो इस पथ पर बढ़ते हुए तुम्हें कभी भी पीछे मुड़ने की ज़रूरत नहीं है। इस पथ पर अपने भीतर एक प्रतिज्ञा लो कि तुम्हें स्वतंत्रता प्राप्त करनी ही करनी है, और इस दृढ़ प्रतिज्ञा के साथ जब आप आगे बढ़ोगे तो तुम आगे बढ़े चले जाओगे। इस इन पंक्तियों के माध्यम से जो जनता में एक निराशा, हताशा है, उस हताशा निराशा को दूर करने का प्रयास किया गया है और उन्हें प्रेरित करने का प्रयास किया गया है कि स्वतंत्रता के मार्ग पर चलने का समय आ गया है और अब इसके बारे में आपको ना नुकुर नहीं करनी चाहिए, सोचना नहीं चाहिए, बल्कि एक दृढ़ प्रतिज्ञा लेने की यहाँ पर आवश्यकता है कि हम अपनी भारत माता को स्वतंत्र करा के ही दम लेंगे।
आगे वे कह रहे हैं, असंख्य कीर्ति रश्मियां विकीर्ण दिव्य दाहसी, सपूत मातृभूमि के रुको न शूर साहसी। यहाँ फिर से अलका जो है अपने पूर्वजों का ध्यान करते हुए, उनकी शौर्य गाथाओं का ध्यान करते हुए वीर पुत्रों को जगाने का प्रयास कर रही है। वो कह रही है कि असंख्य कीर्ति रश्मियाँ विकीर्ण दिव्य दाहसी, कि हमारे पूर्वजों की असंख्य शौर्य गाथाएं हैं जिन्हें सुनकर हम पले बड़े हैं, हम बड़े हुए हैं। उन शौर्य गाथाओं को याद करो, उस वीरता को याद करो जो हमारे पूर्वजों हमारे पूर्वजों ने युद्ध करते समय जिस वीरता का प्रदर्शन किया था, उन शौर्य गाथाओं को याद करो जिन्हें हमने बचपन से सुना है। ये सारी शौर्य गाथाएं, ये यश की उनकी जितनी भी गाथाएं हैं जो भारत को एक गौरव प्रदान करता है, जो भारत के यश का एक एक इतिहास है, उस इतिहास को याद करो, उन पूर्वजों को याद करो, उनका जो यश है वो किरणों के समान वो आ, हमारे आसपास विद्यमान है। तुम अपने आप को अकेला मत समझो, हमारे पूर्वजों का आशीर्वाद इन आ, यश की किरणों के साथ, किरणों के रूप में हमारे साथ विद्यमान है। तो आप जो इस समय परतंत्र होकर अपने आप को अकेला महसूस कर रहे हो, आप अकेला महसूस मत करो। हमारे पूर्वजों का आशीर्वाद हमारे साथ है, उनकी शौर्य गाथाएं हमारे साथ हैं, जिन्हें सुनकर अपने भीतर एक उत्साह जगाने की आवश्यकता है और अलका यहाँ पर वही काम कर रही है। सपूत मातृभूमि के रुको ना शूर साहसी, और वो क्या कह रहे हैं कि तुम मातृभूमि के सपूत हो, वह पुत्र हो जो जिसने हमेशा भारत माता की रक्षा की है, उसको समृद्ध बनाने में योगदान दिया है। तुम उस मातृभूमि के सपूत हो, तुम शूरवीर हो, साहसी हो, तुम आ, किसी अप, तुम अपनी स्वतंत्रता के लिए आ, आ, अपनी जान की बाजी लगाने आ, से भी पीछे नहीं हटोगे। ऐसी असंख्य शौर्य गाथाएं हैं जिसमें हमारे पूर्वजों ने अपनी जान का भी बलिदान दिया है। तो आप उन शूरवीरों की संतान हो, स्वयं तुम भी शूरवीर हो, तो अपनी मातृभूमि को बचाने के लिए, उसकी स्वतंत्रता के लिए अब तुम्हें आगे आने की आवश्यकता है। आगे वे कह रहे हैं, अराति सैन्य सिंधु में सुबाड़वाग्नि से जलो। कह रहे हैं अराति यानी शत्रु, शत्रुओं की सेना से तुम बाड़वाग्नि की तरह लड़ो। बाड़वाग्नि क्या होती है? समुद्र में लगने वाली आग। समुद्र में लगने वाली आग अपने आप में इतनी सशक्त और शक्तिशाली होती है कि वो समुद्र के भीतर, पानी के भीतर रहने वाले तमाम जीव जंतुओं को भी नष्ट कर देती है। ऐसा कहा जाता है कि समुद्र के कलेजे को भी जो है वो नष्ट करने का साहस अपने भीतर रखती है, सक्षम इतनी होती है। तो उसका उदाहरण लेते हुए, बड़वाग्नि का उदाहरण लेते हुए अलका उन शूरवीरों में उत्साहवर्धन करने के लिए कह रही है कि तुम भी शत्रुओं की सेना पर, सिकंदर की सेना पर बड़वाग्नि की तरह जो है टूट पड़ो, फैल जाओ और उनका उनको नष्ट कर दो। आगे वे कह रही हैं, प्रवीर हो जय बनो, बढ़े चलो बढ़े चलो, कि तुम इस मार्ग पर आगे बढ़ते ही चले जाओ, तुम्हें रुकने की आवश्यकता नहीं है। तुम साहसी वीर पुत्र हो, वीर हो तुम, अच्छे वीर हो, सच्चे वीर हो, तुम्हें दृढ़ प्रतिज्ञा करके आगे बढ़ते ही जाना है, तुम्हें रुकना नहीं है, पीछे मुड़ना नहीं है। इन पंक्तियों में आपने ये समझा कि ये कविता जो है राष्ट्र की स्वतंत्रता के लिए आह्वान की कविता है। तो यह कविता, इस कविता में या मैं कहूँ कि चंद्रगुप्त नाटक में एक ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को लेकर jaishankar प्रसाद ने वर्तमान में जो स्वतंत्रता संग्राम छिड़ा हुआ था उसको बल देने का प्रयास किया था, उसे ऊर्जा देने का प्रयास किया था। तो इस इसमें हम इस गीत में भी इस चीज़ को हम देख रहे हैं कि ये राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत गीत है और जो निराश हताश भारतीय जनता है उसमें पुनः ऊर्जा का संचार करने का प्रयास इसमें किया जा रहा है। तो इसकी विशेषता ये, ये मानी जा सकती है कि प्रसाद ने इस कविता में राष्ट्रीय भावना और देशभक्ति का जो है देशभक्ति को प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। और क्योंकि लेखक अपने तरीके से, रचनाकार अपने तरीके से राष्ट्रीय आंदोलन में भूमिका निभा रहे थे, उनकी भूमिका इसलिए बहुत महत्वपूर्ण थी कि भारतीय जनता को जागृत करने के लिए, उनमें उत्साहवर्धन करने की बहुत आवश्यकता थी, जो इस कविता के माध्यम से भी, इस गीत के माध्यम से भी जयशंकर प्रसाद कर रहे हैं। साथ ही इसमें एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि उन्होंने अलका के माध्यम से इस गीत को गवाया है, तो यहाँ पर उन्होंने एक स्वतंत्रता संग्राम में स्त्री की भूमिका को विशेष महत्व दिया है, महत्वपूर्ण माना है। जिस प्रकार अलका उत्साहवर्धन कर रही है, उसी तरीके से भारत की तमाम स्त्रियां स्वतंत्रता संग्राम में योगदान दे रही थी, अपने अपने तरीके से स्वतंत्रता आंदोलन को गति प्रदान कर रही थी, स्वतंत्रता सेनानियों में उत्साहवर्धन कर रही थी। तो अलका के माध्यम से स्त्री की विशेष भूमिका को यहाँ पर रेखांकित किया गया है।
इसी तरीके का जिक्र हम कामायनी में भी देखते हैं, जब हताश निराश मनु अपने जीवन से निराश होकर बैठा हुआ होता है, तब उसमें ऊर्जा का संचार, उसकी निराशा को दूर करने का प्रयास श्रद्धा करती है। वहाँ भी jaishankar प्रसाद ने स्त्री की इस भूमिका को जागृत करने वाली भूमिका को विशेष रूप से रेखांकित किया था, वही उन्होंने यहाँ भी किया है। इसमें उन्होंने जो हमारा जो गौरव रहा है, हमारा जो अतीत रहा है, जो इतना गौरवशाली रहा है, जिसमें शौर्य की तमाम गाथाएं हैं, उस इतिहास को याद करते हुए वर्तमान स्थिति का बोध कराने का प्रयास इस kavita में jaishankar प्रसाद ने किया है। संस्कृत निष्ठ शब्दावली का प्रयोग किया है, लाक्षणिक शैली का प्रयोग किया गया है इसमें। इसमें एक बात और ध्यान देने योग्य है कि यहाँ पर भारत माता का जिक्र किया है। हम अक्सर इस बात पर, इस बात को खुद भी बोलते हैं, भारत माता की जय के नारे भी हम लगाते हैं, लेकिन हम कभी इस बात पर ध्यान नहीं देते कि हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि भारत माता शब्द कहाँ से आया है और भारत माता शब्द का किसने प्रयोग सर्वप्रथम किया था। तो ये मैं आपको बताना चाहती हूँ, मुझे लगता है कि ये जानना important है, इसलिए मैं आपको ये बात बता रही हूँ। किरण चंद्र बंदोपाध्याय ने 1873 में भारत माता नाम से एक सबसे पहले एक नाटक खेला था। वहाँ इस नाटक में ही सर्वप्रथम भारत माता शब्द का उल्लेख हुआ था। इस नाटक में भारत के निवासियों को पालने के लिए, मतलब भारत को वहाँ के निवासियों को पालने वाली जननी के रूप में, माँ के रूप में वहाँ पर चित्रित किया था। और जो उसकी संतानें थी वो उसके मुक्ति के लिए, उसके जो है क्या कहेंगे, उसके अपनी माँ के लिए प्रयासरत, अपनी माँ को मुक्त कराने के लिए प्रयासरत उसमें दिखाई देते हैं। साथ में जो भारत माता की संतानें होती हैं वो भारत माता की जय के नारे बार बार लगाते हमें नज़र आते हैं। तो सबसे पहले हमने वहीं पर इसे जो है सुना था। साथ ही ये जो भारत माता शब्द जो था, इस शब्द ने हमारे राष्ट्रीय आंदोलन में एक एक अलग ही ऊर्जा, एक अलग ही स्फूर्ति का संचार किया था। जब हमने अपनी भूमि को, अपनी मातृभूमि को अपनी माँ के समान माना, अपनी भारत, अपने भारत को, अपने देश को, राष्ट्र को माँ के समान माना और उसकी मुक्ति का जो संघर्ष था वो फिर और अधिक बलवती होता चला गया, बलवान होता चला गया। इसके साथ ही स्वतंत्रता आंदोलन में भी भारत माता की जय का जो उद्घोष होता था, वो उद्घोष उस समय भारत के जो सेनानी थे, जो स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे थे, वो उस उनमें उनमें बहुत अधिक ऊर्जा का संचार करता था। उससे वो स्वतंत्रता आंदोलन को और अधिक गति प्रदान कर पाते थे। तो कुल मिलाकर मेरा कहने का मतलब ये है कि यह कविता भले ही चंद्रगुप्त के समय की पृष्ठभूमि लेकर लिखी गई है, लेकिन उस पृष्ठभूमि के माध्यम से भी jaishankar प्रसाद ने तत्कालीन समाज में, तत्कालीन भारतीय परिस्थितियों में जो राष्ट्रीय आंदोलन छिड़ा हुआ था, उसको यहाँ पर बल देते देते हुए jaishankar प्रसाद यहाँ नजर आते हैं। इसके साथ ही एक बात और महत्वपूर्ण है, जिस तरीके से उन्होंने अलका का यहाँ जिक्र किया, अलका को यहाँ पर एक क्या कहेंगे जागृत करने वाली भूमिका में यहाँ रखा। तो जिस समय जयशंकर प्रसाद ये नाटक लिख रहे थे, उसी समय पर भारतीय राष्ट्रीय राजनीति में गांधी भी अपना योगदान दे रहे थे। तो गांधी जी के जो आंदोलन थे उनमें भी स्त्रियों की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती थी और बहुत सारी स्त्रियों ने उनमें भाग लेकर भारतीय आंदोलन में अपनी भूमिका दर्ज की थी। तो कहीं ना कहीं उनका प्रभाव भी हमें यहाँ पर नज़र आता है कि जिस तरीके से उन्होंने अलका को इस गीत, अलका के अलका के मुंह से इस गीत को गवाकर भारतीय शूरवीरों को प्रोत्साहित किया था, वही काम गांधी के आंदोलनों में स्त्रियां भी अपनी भूमिका निभाकर कर रही थी। तो ये सारी बातें इस गीत को बहुत महत्वपूर्ण बनाती हैं। ये एग्ज़ाम की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसकी मूल संवेदना भी आपको लिखने को आ सकती है, इसकी व्याख्या भी आपको लिखने को आ सकती है, प्रसाद के गीतों की विशेषता भी लिखने को आ सकती है और साथ में इसकी भाषा शैली भी आपको लिखने को आ सकती है। तो आप इसे अच्छी तरह से पढ़िए। आपको कुछ समझ ना आया हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।